आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
At a stationery shop it cost 185 rupees for four gel pens. तो चार जेल पेन की कॉस्ट कितनी है? 185 rupees. Eight ball point pens and one marker pen and rate 315 for seven gel pens. तो 185 रुपीज़ कॉस्ट है चार जेल पेन की, आठ बाल पॉइंट पेन की और वन मार्कर पेन की कॉस्ट है 185। और थ्री फिफ्टीन रुपीज़ कॉस्ट है सात जेल पेन की, पंद्रह बाल पॉइंट पेन की एंड वन मार्कर पेन की। Then what would be the cost of one gel pen, one ball point pen and one marker pen. तो वन वन तीनों पेनों की कॉस्ट कितनी होगी हमको ये फाइंड करना है। तो हम क्या कर लेंगे कि सपोज हर एक पेन की कॉस्ट जो है पहले एक्स वाई जेड मान करके करते हैं, ठीक है। तो हम इसको नोट कर लेते हैं कि सपोज कॉस्ट कितनी थी, so let let the cost of one gel one gel pen, let the cost of cost of one gel pen equal to one gel pen, let the cost of one gel pen, one ball point pen, one ball point pen and और तीसरा पेन कौन सा है, marker pen, and one marker pen, and one marker pen be, हमने क्या मान लिया, एक्स रुपीज़, वाई रुपीज़ और जेड रुपीज़ है, ठीक है। तो एक्स रुपीज़ किसकी कॉस्ट है, जेल पेन की कॉस्ट है, बाल पॉइंट पेन की कॉस्ट कितनी है, वाई रुपीज़ है, और मार्कर पेन मार्कर पेन की कॉस्ट कितनी है, जेड रुपीज़ है। तो आगे हम रिस्पेक्टिवली लिख दें तो इससे क्लियर हो जाएगा रिस्पेक्टिवली। तो एक्स है जेल पेन की और वाई बॉल पॉइंट पेन की वाई है और मार्कर पेन की कॉस्ट है जेड रुपीज़। अब जो क्वेश्चन में कह रहा है सिर्फ उतना करना है। उसने क्या कहा कि चार जेल पेन खरीदे तो कितनी कॉस्ट हो जाएगी इसकी, फोर एक्स, आठ मार्क आठ जो है बाल पॉइंट पेन खरीदे तो इसकी कॉस्ट हो जाएगी एट वाई, और वन मार्कर पेन लिया तो इसकी कॉस्ट हो जाएगी सिर्फ जेड, और कितनी कॉस्ट पड़ी टोटल वन एटी फाइव रुपीज़। तो ये हो गया पहली इक्वेशन। अब सेकंड कंडीशन उसने क्या बोला है कि three fifteen rupees for seven gel pen, तो इसकी कॉस्ट हो जाएगी seven x plus fifteen ball point pen, तो ये हो जाएगा फिफ्टीन वाई और plus one marker pen, total cost कितनी है थ्री हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़। तो ये हमारे पास दो इक्वेशन है। हम सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, इन दोनों को सॉल्व करना है तो हमने दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दिया। तो सेकंड में से फर्स्ट को सब्ट्रैक्ट कर देंगे क्योंकि ये इसकी क्वांटिटी ग्रेटर है, तो इसको हम नीचे नोट कर दें four x plus eight y plus z equal to one eighty five. अब क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये आ जाएगा, सबके साइन चेंज हो जाएंगे। तो सेवन एक्स में फोर एक्स जाएगा, थ्री एक्स बचेगा, पंद्रह में से आठ वाई जाएगा तो सात वाई बचेगा और जेड वाला पार्ट पूरा कैंसिल हो जाएगा। तो ये वैल्यू आ जाएगी three x plus seven y equal to one thirty. तो ये हमारे पास इक्वेशन आ गई। अब क्या करेंगे कि अब हमको निकालना है एक्स और वाई के तो निकल आए तो इसको हम डाल लेते हैं इक्वेशन नंबर थर्ड और हमको निकालनी क्या है तीनों की कॉस्ट। बट किस फॉर्म में? उसने हमको क्या बोला है कि one ball point pen, one marker pen, one gel pen, मतलब क्या हुआ कि x plus y plus z की वैल्यू निकालनी है हमको, ठीक है, क्योंकि उसने तीनों पेनों की कॉस्ट पूछी एक साथ, तो हमको वैल्यू निकालनी है x plus y plus z की। तो ऐसा हम इसको सॉल्व करें जिससे हम x plus y plus z निकाल पाएँ, ठीक है। तो three x plus seven y है, तो अगर हम इस इक्वेशन में टू का मल्टीप्लाई करा दें और टू का मल्टीप्लाई कराने के बाद अगर इस इक्वेशन में से अगर हम इसको सब्ट्रैक्ट कर दें तो कुछ पॉसिबल है। तो हमने क्या किया, इसमें टू का मल्टीप्लाई करा दिया, तो ये हो जाएगा six x plus fourteen y equal to ये हो जाएगा दो सौ साठ। अब हम क्या करें कि इस इक्वेशन में से दो में से इस इक्वेशन को क्या कर दें, सब्ट्रैक्ट कर दें, तो equation two minus equation four, तो टू क्या थी सेवन एक्स, सेवन एक्स में सिक्स एक्स जाएगा तो बचेगा क्या एक्स, फिफ्टीन वाई में से वो फोर्टीन वाई जाएगा तो कितना बचेगा वाई, और जेड में से इधर तो कोई जेड का कंपोनेंट है नहीं, तो z equal to three hundred fifteen में से दो सौ साठ घटाएंगे तो कितना बचेगा ये एक सौ चालीस, एक सौ पचपन। तो कितनी कॉस्ट आ जाएगी ये, चूँकि तीन सौ पंद्रह था तो सिर्फ पचपन बचेगा, तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई x plus y plus z की वैल्यू आ गई पचपन, और यही वैल्यू यही तो हमको निकालना था। इसका मतलब क्या हुआ कि एक gel-pen, एक ball-point pen और एक marker pen की कीमत कितनी है पचपन रुपए। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट है इसमें से, option number B.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।